tips for beginners. तो जैसा कि आप देख सकते हैं गाइज, मैंने अभी अपने अकाउंट को रेस्ट इन पीस कर दिया है क्योंकि मुझे ये वीडियो बनानी थी BIGINNERS के लिए। एंड गाइज, अगर आप चाहते हैं कि आपका अकाउंट भी मेरी तरह अपग्रेडेड हो जाए, इस अकाउंट की तरह नहीं जो मेरा मेन अकाउंट है उसकी तरह, तो आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं है गाइज। जो बातें मैं इस वीडियो में बताता हूँ ना आपको, बस आप उनको फॉलो कीजिए और जो गलतियां मैंने की थी उनको आप मत दोहराइएगा। क्योंकि गाइस जब मैंने इस गेम को स्टार्ट किया था ना, तब मैंने बहुत सारी गलतियां की, तो मैं नहीं चाहता कि आप भी वही गलतियां करें। एंड अगर मैं उन गलतियों को नहीं करता तो मेरा अकाउंट आज बहुत ही ज़्यादा अपग्रेडेड होता। आज मेरा अकाउंट जितना भी अपग्रेड है ना यार, उससे भी ज़्यादा अपग्रेड होता। तो गाइस इस गेम के अंदर हमें सबसे पहले जाना है क्वेस्ट मोड के अंदर, और जैसे आप क्वेस्ट मोड में क्लिक करेंगे, अच्छा हाँ ये नजर आएगा welcome to the quest mode first time. उसके बाद एक मिनट, इसको हटाओ पहले, एक सेकेंड, अरे हट यार, हाँ चलो ठीक है। तो गाइज आपको कुछ ऐसा सीन नजर आने वाला है। तो यहाँ बहुत सारे टावर है, तो अभी मैं टावर नंबर जीरो में हूँ, क्वेस्ट नंबर वन वेलकम। तो गाइज सबसे पहले क्वेस्ट मोड के अंदर आपको अनलॉक करना है टावर नंबर सिक्स और टावर नंबर एट को। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि इसके अंदर आप वन आवर के क्वेस्ट कर सकते हैं। वैसे इसके बारे में मैं थोड़ा आपको बाद में बताऊंगा, बट आप टावर नंबर सिक्स और टावर नंबर एट तक पहुंचेंगे कैसे, मैं पहले आपको ये बता देता हूँ। तो ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है गाइज, आपको सिंपली जिस टावर को अनलॉक करना है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे कि मुझे अगर टावर नंबर वन अनलॉक करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, तो मुझे क्वेस्ट नंबर टू करना पड़ेगा टावर नंबर जीरो से, तब टावर नंबर वन अनलॉक हो जाएगा। टावर नंबर टू के साथ भी सेम वही सिचुएशन है, मुझे टावर नंबर वन के अंदर क्वेस्ट नंबर फोर को करना पड़ेगा, और टावर नंबर सिक्स के साथ भी वही सिचुएशन है, एंड टावर नंबर एट के अंदर भी वही सिचुएशन है। तो जो भी टावर आप अनलॉक करना चाहते हैं ना गाइज, आपको सिंपली उस टावर पे क्लिक करना है और वो टावर आपको बताएगा कि आप कैसे उसको अनलॉक कर सकते हैं। जब आप टावर नंबर सिक्स और टावर नंबर एट अनलॉक कर लेंगे ना, तो उसके अंदर वन आवर के क्वेस्ट है। वन आवर के क्वेस्ट करने से क्या फायदा है गाइज आपको, कि आप एक घंटे में सत्ताईस सोल कलेक्ट कर सकते हैं। और गाइज आप मैक्सिमम तीन क्वेस्ट लगा सकते हैं। एंड मेरे हिसाब से गाइज आपको तीन से चार हफ्ते लग सकते हैं टावर नंबर सिक्स और टावर नंबर एट को अनलॉक करने में। तो गाइज अगर आप टावर नंबर सिक्स और टावर नंबर एट अनलॉक कर लेंगे ना, तो आप हर दिन 500 प्लस सोल्स कलेक्ट कर सकते हैं। अब आप कैसे कलेक्ट करेंगे इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बना दी है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, how to collect 500 to 600 plus souls every single day, video का टाइटल है। तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, उसमें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है कि आपको कौन से क्वेस्ट करना है और कैसे आप 500 to 600 souls every single day collect कर सकते हैं। अब निकलते हैं क्वेस्ट मोड के बाहर और चलते हैं स्टोर पे। तो गाइज स्टोर में क्लिक करने के बाद यहाँ पे कैरेक्टर्स का ऑप्शन आएगा, उसको चुनने के बाद यहाँ पे तीन कैरेक्टर्स आपको नजर आ रहे होंगे, कानो, क्लासिक किटाना और सिरायरू टकेडा। तो ये mk MOBILE का स्टोर है, यहाँ पे हर बारह घंटे में नए नए कैरेक्टर्स आते रहते हैं। अब हो सकता है कि आपके दिमाग में ये सवाल होगा कि कौन से कैरेक्टर आपको लेने चाहिए और कौन से कैरेक्टर नहीं लेने चाहिए। तो सिल्वर और ब्रॉन्ज कैरेक्टर्स को तो आप गोल्ड से खरीद सकते हैं, लेकिन जो गोल्ड कार्ड है उसे आप गोल्ड से नहीं खरीद सकते, उसके लिए आपको सोल्स चाहिए और सोल्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस गेम के अंदर।
और आप कैसे सोल्स को कलेक्ट करेंगे इस बारे में मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ स्टोर के अंदर आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा गाइज कि आपको कौन से कैरेक्टर्स को खरीदना है। तो गाइज इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना दी है टॉप टेन गोल्ड कार्ड्स, और उस वीडियो का लिंक भी मेरे डिस्क्रिप्शन में है। और उन दस कार्ड्स को गाइज अगर आपने मैक्स आउट कर दिया तो आप किसी भी टावर को क्लियर कर सकते हैं। थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है लेकिन आप क्लियर कर लेंगे। अब आप उनको मैक्स आउट कैसे करेंगे? तो देखो गाइस यहाँ पे कोई ट्रिक नहीं है मेरे पास, ऐसा कोई भी पैक नहीं है जिसको आप ओपन करेंगे तो गारंटीड है कि आपको यही कार्ड मिलेगा। सब कुछ रैंडम है, या मैं कह सकता हूँ कि रैंडम ही नहीं, गेम की कॉन्स्पिरेसी है। और स्टोरी एक ऐसी जगह है जहाँ आपको वही कार्ड मिलेगा जो आप चाहते हैं। बट यहाँ दिक्कत ये है ना कि यहाँ हर बारह घंटे में रीसेट होता है और यहाँ वही कार्ड आता है जो गेम चाहता है। तो यही प्रॉब्लम है स्टोर की। फॉर एग्जांपल आपको कोई कार्ड चाहिए लेकिन वो कार्ड आएगा ही नहीं जल्दी, वो कार्ड जल्दी स्टोर पे आएगा ही नहीं। बट जब भी वो कार्ड आए, फॉर एग्जांपल आपने वो टॉप टेन गोल्ड कार्ड्स की वीडियो देखी, उसके बाद आपने देखा कि ये दस कार्ड आपको चाहिए, तो वो दस कार्ड जैसे ही आपको स्टोर पे नजर आते हैं ना गाइज, तो गलती से भी उनको मिस मत कीजिएगा। हो सकता है आपके दिमाग में ये सवाल आए, हो सकता है आप ऐसा सोचें कि यार जब मैं डायमंड पैक ओपन करूंगा ना तो उसके अंदर से ही मुझे ये कार्ड्स भी मिल जाएंगे। बट ऐसा नहीं है गाइज, क्योंकि जिन दस कार्ड्स के ऊपर मैंने वीडियो बनाई है ना गाइज, वो डायमंड पैक्स के अंदर भी जल्दी मिलते नहीं है। और यही रीज़न है गाइस, जब वो स्टोर में आए तो आप उनको मिस मत कीजिएगा और उनको खरीद लीजिएगा, भले उनका प्राइस फोर फिफ्टी सोल हो या टू फिफ्टी सोल। अब चलते गाइज कार्ड पैक्स की तरफ। तो गाइज आप यहाँ जितने भी डायमंड कार्ड पैक देख रहे हैं ना, ये सब के सब गार्बेज है आपके लिए, नो हार्ड फीलिंग्स, बट सब के सब गार्बेज है। यहाँ तक कि जो elite netherrealm elder god pack है ना गाइज, ये भी गार्बेज है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इस कार्ड में भी डायमंड मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हो गए हैं। कोई भी वर्थ इट नहीं है गाइज। अगर आप बिगिनर हैं और आप मुश्किल से 400 500 सोल्स कलेक्ट कर रहे हैं फोर टू फाइव डेज के अंदर, तो आपका मन करता होगा यार एक पैक ओपन कर लेता हूँ, दो पैक ओपन कर लेता हूँ, लेकिन यही गलती आप कर रहे हैं। आपको गाइज यहाँ पे रखना है पेशेंस। हो सकता है गाइज आपको लग रहा होगा कि ये कार्ड पैक बहुत ही अच्छा है, एंड हो सकता है कि जब आपने फर्स्ट टाइम इस पैक को ओपन किया होगा तो आपको एक डायमंड मिल गया होगा, क्योंकि ऐसा मेरे साथ भी हुआ है। और यही ट्रैप है उनका, क्योंकि एक बार आप इस पे सोल स्पेंड करना स्टार्ट करते हो ना तो उसके बाद आप रुक नहीं पाते हो। आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा गाइज, आपको सोल्स यहाँ पे स्पेंड बिल्कुल नहीं करना है। और गाइज अगर आपने फ्यूजन टू और थ्री के डायमंड्स कलेक्ट कर भी लिए ना तो उनका कोई फायदा नहीं होने वाला आपको, क्योंकि जो आपके गोल्ड्स होंगे ना वो उनसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होंगे और आप उनको यूज़ नहीं कर पाएंगे। और मेरी एडवाइस आपको यही रहेगी कि आप इन पैक्स पर अपने सोल्स स्पेंड मत कीजिए। और गाइज अगर आप ओपन करना ही चाहते हैं ना तो इस पैक को ओपन कीजिए जो कि 150 सोल्स का है। इसके अंदर आपको मिलता है बेसिक गोल्ड कार्ड। अब इससे होगा क्या और मैं आपको ये ओपन करने क्यों बोल रहा हूँ, मैं अभी आपको बताता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं गाइज जेसन भोरेस का चैलेंज आया हुआ है और यहाँ पे टोटल पांच टावर है और हर टावर के अंदर एक कंडीशन है कि किसी में आपको ब्रॉन्ज कैरेक्टर चाहिए तो किसी में सिल्वर और ब्रॉन्ज चाहिए, किसी में सिल्वर, किसी में आउटवर्ल्ड, और टावर नंबर फाइव में चाहिए आपको Baraka. Baraka must be on your team. तो जितने भी चैलेंज कैरेक्टर्स आते हैं ना गाइस, उनके लिए आपको एक सर्टन कैरेक्टर चाहिए। तो जेसन के लिए आपको बराका चाहिए। अनफॉर्चुनेटली जो गोल्ड पैक है उसके अंदर बराका नहीं मिलता, क्योंकि बराका एक चैलेंज कैरेक्टर है और मैं आपको एडवाइस नहीं दूंगा चैलेंज कैरेक्टर पैक ओपन करने की, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे चैलेंज कैरेक्टर्स हैं और अगर आप बराका के लिए उसको ओपन करेंगे तो गारंटी नहीं इस बात की कि आपको बराका मिल ही जाएगा। तो आप अपने सोल्स वहाँ पे वेस्ट मत कीजिए। अगर स्टोर पे आ गया बराका तो आपका लक बहुत ही अच्छा है, और अगर नहीं आता है तो कोई दिक्कत नहीं, छोड़ दो यार, क्योंकि गाइस शुरू के एक डेढ़ महीने आप चैलेंज कैरेक्टर्स को कंप्लीट नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपके पास रिक्वायरमेंट नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप चार टावर कंप्लीट कर भी लेते हैं ना, तो टावर नंबर फाइव आप कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, और जब तक आप पांचों टावर कंप्लीट नहीं करते तब तक आपको जेसन नहीं मिलेगा। तो टावर नंबर फाइव के अंदर जो कैरेक्टर्स की रिक्वायरमेंट होती है ना, वो हमेशा चेंज होते रहती है। फॉर एग्जांपल जेसन के लिए अगर आपको बराका चाहिए तो हो सकता है केंजी के लिए आपको जॉनी के चाहिए। और अगर आप गोल्ड पैक ओपन करते हैं ना, तो उसके अंदर आपको बहुत सारे गोल्ड कार्ड मिलेंगे, उन कार्ड्स को लेकर आप चैलेंज कैरेक्टर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। तो गाइस शुरू के थ्री टू फोर मंथ आपको सिर्फ गोल्ड पैक को ओपन करना है और जितने भी आपके बेसिक गोल्ड कार्ड है ना उनको स्ट्रॉन्ग करना है। तो आपको बहुत सारे गोल्ड कार्ड मिलेंगे और उन गोल्ड कार्ड से जो अगले चैलेंज कैरेक्टर्स आएंगे उनको आप अर्न कर पाएंगे। अब चलते हैं गाइस FACTION WAR की तरफ। तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं गाइस मेरा अभी कोई नाम नहीं है। तो जैसे आप FACTION WAR में क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि आप कौन सा नाम रखना चाहते हैं। तो कोई भी एक रैंडम नाम आप रख सकते हैं। तो मैं अभी के लिए दा को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो नाम सिलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ एक ऑप्शन आता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि टोटल पाँच लीग हैं, black dragon, brotherhood, Lin Kuei, special force और व्हाइट लोटस। तो आपको इन पांचों में से किसी एक लीग को सिलेक्ट करना है। उसके बाद गाइज आप उस लीग के अंदर खेल सकते हैं। तो गाइज हर FACTION के अंदर बहुत सारे प्लेयर्स खेलते हैं, तो इन पांचों में से आप किसी भी एक ग्रुप को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ब्रदरहुड को सिलेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि ब्रदरहुड के अंदर डायमंड मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। और गाइज एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात, अगर आपका फ्यूचर में मन है किसी और लीग या किसी और ग्रुप में जाने का तो आप जा सकते हैं आराम से। लेकिन जब भी आप ग्रुप चेंज करेंगे ना, जैसे कि मान लीजिए गाइज आपने एक लाख पॉइंट्स बनाए हैं FACTION WAR के अंदर और आपका मन हो रहा है कि आप ग्रुप चेंज करना चाहते हैं, तो आप चेंज कर सकते हैं, लेकिन जो आपके एक लाख पॉइंट्स हैं ना वो रीसेट हो जाएंगे। तो जब भी आप FACTION चेंज करें या अपना ग्रुप चेंज करें तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपके पॉइंट्स रीसेट हो जाएंगे। अब यहाँ आप देख सकते हैं गाइज यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं, quick battle, survival mode, faction war store. तो गाइज FACTION WAR store के अंदर आपको क्या खरीदना चाहिए, क्या नहीं खरीदना चाहिए, कौन से कार्ड, कौन से कैरेक्टर्स और इक्विपमेंट्स आपके लिए बेस्ट है, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना दी है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। अब चलते हैं गाइज शाओ खान के टावर की तरफ। तो शाओ खान के टावर को खेलने से गाइज आपको दो चीज़ें मिलती हैं, फ्रेगमेंट्स और टैलेंट पॉइंट्स। वैसे सोल और गोल्ड भी मिलता है, लेकिन मैं उनको काउंट नहीं कर रहा हूँ। तो फ्रेगमेंट्स से क्या होता है, फ्रेगमेंट्स से ना गाइज आप शाओ खान को रेजोरेक्ट कर सकते हैं। तो शाओ खान क्या है, उसको कैसे रेजोरेक्ट किया जा सकता है और रेलिक हंट क्या है, इन सब के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और रेलिक हंट अगले महीने आने वाला है, मुझे लगा था इसी महीने आ जाएगा लेकिन आया नहीं। और टैलेंट पॉइंट्स से क्या होगा गाइज मैं आपको अभी बताता हूँ। और TALENTS से क्या होगा गाइज मैं ये बताने के लिए आपको TALENTS के अंदर लेके चलता हूँ। तो जब शाओ खान का टावर आप खेलेंगे ना गाइज, और वहाँ से जो आपको TALENTS मिलेंगे उन TALENTS को आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और अपने कैरेक्टर्स की एबिलिटीज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऑफेंस के अंदर बहुत सारे TALENTS हैं, डिफेंस के अंदर बहुत सारे TALENTS हैं और सपोर्ट के अंदर बहुत सारे TALENTS हैं। अब TALENTS के ऊपर भी मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है गाइस, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप चेकआउट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं गाइस टावर की। तो ईडेनियन टावर अभी आया हुआ है। तो गाइस अगर अभी आप बिगिनर हैं तो आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि टावर के अंदर आपको एक सिंगल सोल भी स्पेंड नहीं करना चाहिए। अकॉर्डिंग टू मी शुरू के फाइव टू सिक्स मंथ आपको सिर्फ सोल्स को कलेक्ट करना चाहिए और जो गोल्ड कार्ड मैंने आपको बताया उनको आपको खरीदना चाहिए और डिस्काउंट का वेट करना चाहिए, क्योंकि जब डिस्काउंट आएगा ना गाइज तो बहुत ज़्यादा कम प्राइस में आपको बहुत सारे अच्छे कार्ड मिलेंगे। तो आपको गाइज हर बारह घंटे में पाँच ट्राइज मिलते हैं। और मैं जानता हूँ गाइज कि आपके कैरेक्टर्स बहुत ही ज़्यादा वीक होंगे, बट फिर भी मैं चाहता हूँ गाइज कि ये जो पाँच ट्राइज है ना आप कीजिए, क्योंकि इसके अंदर आपको इक्विपमेंट्स मिलते हैं, गोल्ड्स मिलते हैं, सोल्स मिलते हैं। और अगर आप बैटल हार भी जाते हैं ना तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आपको सिंपली क्या करना है कि बैटल के अंदर ढुकना है और ऑटो प्ले कर देना है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। Your account level must be twenty और higher to enable auto battle. तो आप ऑटो बैटल यूज़ नहीं कर सकते अनलेस आपका अकाउंट लेवल ट्वेंटी या उसके ऊपर है। तो सिंपली कुछ नहीं करना गाइज, जैसे कि अभी मैं हार गया तो मुझे पता है गाइज कि मैं बहुत ईजिली हार गया। तो यहाँ फ़ायदा ये है ना कि आपको मिलता है ये एक सपोर्ट कार्ड। अब एक सपोर्ट कार्ड का प्राइस गाइज फाइव थाउजेंड भी है और वन मिलियन भी है, और यही आपका प्लस पॉइंट है। एज ए बिगिनर अगर आपको गोल्ड भी मिलता है ना तो आप सिल्वर पैक को ओपन कर सकते हैं और इससे आपकी आईडी जल्दी अपग्रेड होगी। बट गाइज मुझे पहले ये बात पता नहीं थी, जब मैं बिगनर था तो मैं इन बैटल्स को नहीं खेलता था, क्योंकि मुझे लगता था ना कि मेरे कैरेक्टर्स की अटैक इतनी कम है और अगर मैं इन बैटल्स को खेल भी लेता हूँ ना तो कोई फ़ायदा नहीं होगा, मैं तो वैसे भी हारूंगा तो खेल के क्या फ़ायदा। बट आपको ऐसा नहीं करना है गाइस, जो गलती मैंने की उस गलती को आप मत कीजिएगा। आप बस फाइव ट्राइज कीजिए और एक सिंगल सोल भी इस टावर पे स्पेंड मत कीजिएगा। जब फोर टू फाइव मंथ आपके हो जाएंगे और जो टॉप टेन गोल्ड्स जिनके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाई है उनमें से अगर फाइव गोल्ड्स भी आपके मैक्स आउट हो जाते हैं तो उसके बाद आप टावर पे सोल स्पेंड करना स्टार्ट कीजिएगा, क्योंकि तब आप टावर को कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन अगर अभी आप टावर पे सोल स्पेंड करेंगे और बैटल्स खेलेंगे तो सिर्फ आपके सोल्स का नुकसान होने वाला है। तो गाइस अभी मेरे दिमाग में जितनी बातें आई मैंने आपको बता दी। एंड अगर गाइस आप बिगिनर है और इन बातों को अगर आप फॉलो कर लेते हैं तो आपका अकाउंट बहुत ही जल्दी अपग्रेड हो जाएगा। और भी बहुत सारी बातें हैं जो मैं मेंशन नहीं कर पाया क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबी हो गई है। और फ्यूचर में गाइस मैं इसका पार्ट टू और पार्ट थ्री भी बनाने वाला हूँ, तो स्टे ट्यून। तो हाँ यार, आज की वीडियो को फिर यहीं एंड करते हैं, फिर मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में।